नमस्कार व्यूअर्स, मैं हूं अमीश देवगन और आप देख रहे हैं इस समय वीकेंड का सबसे भरोसेमंद कार्यक्रम Ye Desh He Hamara. ऐसा क्यों भारतीय जनता पार्टी को लग रहा है कि अगर हिंदुओं की बात हो रही है तो, अगर bjp की बात हो रही है, आरएसएस की बात हो रही है, तो वो हिंदू की बात है।
कोई भी आता था घुसकर मारकर चला जाता था। जब इनके हिसाब से हिंदू वाली सरकार थी, अब हिंदुत्व की सरकार है, जाते हैं घुस के मार के चले आते हैं।
rahul gandhi इशारा करके कह रहे थे कि ये जो अपने आप को हिंदू कहते हैं वो bjp और आरएसएस के हिंदुओं के लिए कह रहे थे।
ये देश गांधी जी के रास्ते पर चलेगा, ये देश गोडसे के रास्ते पर नहीं चल सकता है।
कि rahul gandhi जब इस देश की संविधान के पिलर पर हमला कर रहे थे तो क्या इस देश का प्रधानमंत्री सदन में चुपचाप कुर्सी पे बैठा रहता?
भारतीय जनता पार्टी पिछले 40 साल से लफ्ज हिंदू को हिंदू को जीती नहीं है, नकाब पहनती है और उसके जरिए सत्ता की राजनीति साधती रही है।
जैसे सूर्य और सूर्य की रोशनी अलग नहीं है, जैसे फल और फल का रस अलग नहीं है, ऐसे ही हिंदू और हिंदुत्व अलग नहीं है, एक ही है।
आप देख रहे हैं Ye Desh He Hamara अमीश देवगन के साथ।
नमस्कार व्यूअर्स, मैं हूं अमीश देवगन और आप देख रहे हैं इस समय वीकेंड का सबसे भरोसेमंद कार्यक्रम Ye Desh He Hamara. 18वीं लोकसभा का पहला सत्र जैसा बीता है उसे देखकर व्यूअर्स आप अंदाजा लगा सकते हैं कि आने वाले पांच साल कैसे होने वाले हैं। Ye Desh He Hamara में आज इसी पर हम चर्चा और विमर्श करेंगे। उम्मीद की जा रही थी कि विपक्ष अपनी संख्या में इजाफे के साथ लोकसभा में जन कल्याण के मुद्दों पर बहस में भी इजाफा करेगा और थोड़ा प्रयास भी किया, लेकिन हुआ कुछ अलग। दस साल बाद विपक्ष को नेता प्रतिपक्ष का पद मिला, rahul gandhi को इसकी जिम्मेदारी सौंपी गई, लेकिन पहले ही राउंड में उन्होंने एक के बाद एक ऐसे कई दावे करे व्यूअर्स जिससे विपक्ष घिरता नजर आया। और bjp का आरोप है कि rahul gandhi ने भरी लोकसभा में देश के हिंदुओं को हिंसक बता दिया। खुद प्रधानमंत्री मोदी ने लोकसभा में खड़े होकर इस पर घनघोर आपत्ति जताई। प्रधानमंत्री मोदी ने तो यहां तक पूछ लिया कि rahul gandhi का बयान क्या किसी सियासी प्रयोग की बड़ी तैयारी है। हालांकि congress का दावा है कि rahul gandhi ने सिर्फ bjp के हिंदुओं को हिंसक बताया है और इस पर क्लैरिफिकेशन भी दी, लेकिन बीते हफ्ते इलाहाबाद हाई कोर्ट से भी एक बहुत बड़ी खबर आई व्यूअर्स, क्योंकि हाई कोर्ट ने एक याचिका पर सुनवाई करते हुए आशंका जताई कि अगर अवैध धर्मांतरण जारी रहा तो जल्द देश में अल्पसंख्यक बहुसंख्यक हो सकते हैं। लेकिन आज का सबसे बड़ा मूल प्रश्न है कि क्या हिंदुओं को आपत्तिजनक टिप्पणी के पीछे वाकई कोई सियासी पॉलिटिकल प्लान है, षड्यंत्र है? आज जनता जनार्दन के बीच इसी मुद्दे पर Ye Desh He Hamara में होगी सबसे बड़ी चर्चा। अभिनंदन आपका वीकेंड के सबसे भरोसेमंद कार्यक्रम Ye Desh He Hamara में।
अठारहवीं लोकसभा का पहला संसद सत्र और उम्मीद के मुताबिक जोरदार हंगामा, वार और पलटवार, क्योंकि bjp ने congress पर आरोप लगाए हैं कि rahul gandhi देश के हिंदुओं को बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं।
जो लोग अपने आप को हिंदू कहते हैं वो 24 घंटा हिंसा हिंसा हिंसा, नफरत नफरत नफरत। आप हिंदू हो ही नहीं।
ये कहां गया? हिंदू हिंसक होते हैं, ये है आपके संस्कार, ये है आपकी नफरत। अब हिंदू समाज को भी सोचना होगा, क्या ये अपमानजनक बयान संयोग है या कोई प्रयोग की तैयारी है?
हालांकि विपक्ष का दावा है कि rahul gandhi केवल bjp के हिंदुओं की बात कर रहे थे।
हिंदुओं का अपमान नहीं कर सकते, बहुत स्पष्ट बोला है उन्होंने। उन्होंने bjp के बारे में बोला है, उन्होंने bjp के नेताओं के बारे में बोला है।
देखिए, rahul gandhi तो शुरू से हिंदुओं को गाली देते रहे, कभी आतंकवादी कहा, कभी टेररिस्ट कहा, जो मन में हुआ गाली दिया।
इस बीच देश के दो हाई कोर्ट्स ने दो बड़ी टिप्पणियां की हैं। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि अवैध धर्मांतरण बड़े पैमाने पर जारी रहा तो देश की बहुसंख्यक आबादी अल्पसंख्यक हो जाएगी।
धर्मांतरण पर रोक लगाने के लिए कोई कठोर कानून बनाए। इस पर अब अगर अविलंब विराम नहीं लगा तो देश के अंदर जो बहुसंख्यक हैं वो अल्पसंख्यक हो जाएंगे और जो तथाकथित अल्पसंख्यक हैं वो बहुसंख्यक हो जाएंगे।
जो लोग भी धर्मांतरण का काम कराते हैं वो लोग कुछ ऐसे लोग हैं जो छुपे हुए हैं, मगर अवामी एतबार से ऐसा कोई काम यहाँ पर नहीं हो रहा है धर्मांतरण का।
इसके अलावा झारखंड हाई कोर्ट ने कहा कि घुसपैठियों का भारत में प्रवेश रोकना होगा। बांग्लादेशी घुसपैठिए झारखंड की जमीन पर रह रहे हैं। राज्य सरकार को घुसपैठियों की पहचान कर उन्हें वापस भेजना होगा।
बांग्लादेश से लोग को यहाँ आना, फिर हमारी जो हमारी ट्राइबल बेटियां हैं उनके साथ फिर शादी करना, फिर यहाँ के लोग, फिर उनके संपत्ति पे नज़र, कुल मिला के कह सकते हैं ये देश हित में नहीं।
लेकिन आज का सबसे बड़ा सवाल है कि क्या वाकई देश की बहुसंख्यक आबादी के खिलाफ सोचा समझा सियासी प्रयोग हो रहा है?
और आज के बहस के बड़े मुद्दे क्या है, क्योंकि यह कार्यक्रम सबसे ज्यादा देखा जाना चाहता है, तो इसलिए पूरी जिम्मेदारी से हम बात करते हैं। क्या वोट बैंक को साधने के लिए हिंदू और हिंदुत्व पर सवाल खड़े करे जा रहे हैं? विपक्ष चुनाव में हारा तो मोदी के खिलाफ एक भ्रमजाल का सहारा लिया जा रहा है, क्योंकि अग्निवीर से लेकर किसानों के ऊपर एक भ्रम फैलाने का प्रयास हुआ और जो कि एक्सपोज भी हुआ बीते एक हफ्ते के अंदर। संसद का पहला सत्र क्या पांच साल की पिक्चर का एक बड़ा ट्रेलर भी है कि सदन अब कैसे चलेगा। मेरे साथ यहां पर जनता जनार्दन है, जोरदार तालियां उनके लिए। मेरे साथ मेरे युवा मित्र हैं और कुछ अनुभवी लोग भी हैं जो अपने धारदार सवाल पूछेंगे। और मेरे साथ एक बड़ा पैनल है इस पर चर्चा करने के लिए। डॉक्टर सुधांशु त्रिवेदी का अभिनंदन करिए, राज्यसभा के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है और bjp के लोकप्रिय प्रवक्ता हैं। राजकुमार भाटी है प्रवक्ता समाजवादी पार्टी के, जोरदार तालियों के साथ उनका अभिनंदन है। मेरे साथ सत्यप्रकाश मिश्रा है जो कि नेता हैं, प्रवक्ता हैं, जेडीयू के एनडीए के पार्टनर हैं। मेरे साथ मृत्युंजय तिवारी है, इंडिया अलायंस के प्रवक्ता, राष्ट्रीय जनता दल के, बड़े दिनों बाद स्टूडियोज में आ रहे हैं। और तस्लीम रहमानी है, उनका अभिनंदन है, अध्यक्ष एमपीसीआई के, उनका अभिनंदन है। आपकी भी जोरदार तालियों के साथ अभिनंदन है। शुरुआत डॉक्टर सुधांशु त्रिवेदी आपसे कर लेते हैं। सुधांशु जी, बीते दस दिनों में बहुत कुछ हुआ है, देश में का सदन भी चला है और उस सदन के अंदर नेता प्रतिपक्ष श्री rahul gandhi जी ने एक बयान भी दिया है, प्रधानमंत्री मोदी ने पलटवार भी किया है, इलाहाबाद हाईकोर्ट की टिप्पणी भी आई है। ऐसा क्यों भारतीय जनता पार्टी को लग रहा है कि अगर हिंदुओं की बात हो रही है तो, अगर bjp की बात हो रही है, आरएसएस की बात हो रही है, तो वो हिंदू की बात है? Hindu is equal to BJP और आरएसएस तो नहीं है,
देखिए rahul gandhi ji, देखिए जो rahul gandhi जी का बयान है वो कोई जाके चेक कर ले, उसमें वर्ड है जो लोग हिंदू हिंदू की बात करते हैं वो हिंसक हैं। उसमें bjp आरएसएस कहीं नहीं बोला। जब प्रधानमंत्री जी ने इस पे आपत्ति दर्ज की तो उसकी सफाई में उन्होंने बोला, यानी उनके दिल के अंदर का जो भाव था बहुत साफ हो गया। देखिए rahul gandhi जी नेता प्रतिपक्ष बने हैं, उसके बाद उम्मीद थी कि बड़ी संख्या अगर उनकी विपक्ष में बढ़ के आई है और थर्ड अटेम्प्ट में थर्ड डिजिट नहीं मिला पर कम से कम नेता प्रतिपक्ष का पद मिल गया तो कुछ जिम्मेदारी निभाएंगे।
पर निन्यानवे तो मिली है।
हाँ, वही थर्ड, मतलब जो मैंने पार्लियामेंट में भी बोला था, एक बार बोल देता हूँ, हम लोगों के यहाँ मोहल्ले में क्या हुआ उस जमाने में केवल वो आती थी डिवीजन फर्स्ट सेकंड थर्ड, तो एक थर्ड डिवीजन बच्चा पास हुआ, उसके यहाँ बड़ी खुशी थी और फर्स्ट डिवीजन वाले के यहाँ खुशी नहीं थी।
जी।
क्यों? क्योंकि वो तो मेरिट एक्सपेक्ट कर रहा था। तो उसने पूछा भाई थर्ड डिवीजन वाले तुम इतने खुश क्यों हो? तो जानते हो उसने क्या बोला? उसने अरे इनकी तो एक ही डिवीजन है ना, हमारी तीन है, first division with two bodyguard. तो congress की स्थिति इस समय यह है कि वो first division with two bodyguards को लेकर बहुत खुश है। मगर मैं एक बात कहना चाहता हूं, सदन के पटल पे खड़े होकर आप झूठ बोलेंगे। नंबर वन, उन्होंने कहा एमएसपी नहीं दी जा रही है। कृषि मंत्री ने तुरंत खड़े होकर कहा कि एमएसपी ढाई गुना बढ़ी और अभी लेटेस्ट एमएसपी नहीं दी जा रही जैसा वक्तव्य आप सदन के पटल पे खड़े होकर कैसे बोलते हैं? दूसरा, उन्होंने कहा अग्निवीर को कोई मुआवजा नहीं मिला। रक्षा मंत्री जी ने खड़े होकर कहा कि एक करोड़ मुआवजा मिला। उसके बाद उन्होंने फिर वो ट्वीट किया, सेना का क्लैरिफिकेशन आ गया। तीसरा, उन्होंने जो बहुत बड़ा झूठ बोला जिस पर मैं कहना चाहूंगा, भगवानों की फोटो दिखाई। ये बताइए, वो शंकर जी की फोटो दिखा रहे कि मैं बहुत बड़ा शिव भक्त हूं। मैं सारे दर्शकों से कहता हूं जाके चेक करिए, rahul gandhi जी ने ईश्वर की शपथ ली थी क्या? न।
अंग्रेजी में उन्होंने कहा आई सॉलेमली अफर्म, सत्यनिष्ठा की शपथ ली, ईश्वर की शपथ नहीं ली और ईश्वर भक्त हो गए। यह आपका स्वतंत्रता है, आप मत लो ईश्वर की शपथ। मगर जब ईश्वर की शपथ नहीं ली, और 2014 में ईश्वर की शपथ ली थी और हिंदी में ली थी, 2024 में सॉलमली अफर्म हो गया और सदन के पटल पे आके भगवान की फोटो दिखाने लगे। यह है बदलता किरदार, यह है बदलता किरदार।
ठीक है, ठीक है, ओके,
और इतना ही नहीं, मैं तो यह भी कहना चाहूंगा, उन्होंने बाकी तो छोड़िए, उन्होंने इस्लाम में अभय मुद्रा बता दी। भाई इस्लाम में तो कोई चित्र नहीं होता। मुझे कोई उलेमाओ ग्राम बताए कि वो उनको इल्म हुआ या फजल हुआ या इहलाम हुआ, और अभी तक किसी मुस्लिम ने कुछ बोला नहीं कि साहब वो अभय मुद्रा कैसे दिखा दी गई।
ठीक है, ये ओके। मेरे, मेरे, मेरे साथ तस्लीम रहमानी भी हैं, उनसे भी मैं इस पर राय ले लूंगा। लेकिन देखिए, सुधांशु जी ने बोला कि दो, दो, अ, कॉन्ग-, अ, मतलब दो बॉडीगार्ड, यानी congress का जो नंबर है वो दो बॉडीगार्ड का है, तो एक आप बॉडीगार्ड हैं आरजेडी के, एक समाजवादी पार्टी तो बड़ी बॉडी हो गई है 37 सीट्स के साथ, तो वो भी बॉडीगार्ड है, वो भी, लेकिन वो, वो, वो जी, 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 लेकिन, लेकिन प्रश्न ये है कि राजकुमार भाटी प्रधानमंत्री ने बोला कि ये हिंदू को हिंसक बोलना ये एक बड़े प्रयोग की तैयारी है और सदन के अंदर बोला, क्या कहना चाहते हैं आप?
ये भी पूछ लीजिए।
नहीं, पहली बात तो ये कि भारतीय जनता पार्टी और उसके नेता इसमें माहिर हैं कि जो उनकी तरफ तीर छोड़े जाते हैं उनकी दिशा बदलने में माहिर हैं। कोई राजनीतिक व्यक्ति इतना नासमझ नहीं हो सकता कि देश की 80% आबादी को अपमानित करके वो राजनीति करने की सोच है। इतना नासमझ कोई नहीं हो सकता। इस देश में 80% हिंदू हैं और अन्य समुदाय भी जो हैं वो भी अपने आप को हिंदू समुदाय के साथ जोड़ के देखते हैं, जिसमें हमारे सिख भाई भी हैं, जैन भाई भी हैं, काफ़ी संख्या मुस्लिम समाज की भी है जो मानते हैं कि हमारे पूर्वज हिंदू थे, उनका भी हिंदू धर्म के साथ भाईचारा है, वो भी उन्हें शत्रु नहीं मानते। तो कौन राजनीतिक व्यक्ति होगा जो इस तरह की बात, वो स्पष्ट तौर पर कह रहे थे, वो स्पष्ट तौर पर कह रहे थे कि ये बात जो हिंदू की करते हैं, ये जो हिंदू का अपने आप को कहते हैं, ये हिंदुओं को हिंसक बना रहे हैं।
पॉइंट, पॉइंट, पॉइंट है आपकी बात में। इशारों को समझ रहा हूं मैं पूरी तरह से।
ये
मैं डॉक्टर सुधा, आपका जो इशारा था मैं उन्हीं के पास, सुधांशु त्रिवेदी इतना ना समझ तो कोई भी नहीं होगा। राजकुमार भाटी ने सही बोली कि
नहीं, एक, एक बात और जोड़ दूं मैं अगर आप कहें
जोड़ लीजिए, जोड़िए, जोड़िए।
80% बोलिए, बोलिए, आप कंप्लीट कर लीजिए सर।
दूसरी बात ये भी बहुत जरूरी है कहना कि हिंदू हिंदू का नारा देके ये हिंदू के नाम पर मुसलमान से हिंदू को डरा के वोट हासिल करते हैं, लेकिन हिंदुओं का ही हकों की हकमारी करते हैं, हिंदुओं के अधिकारों का हनन करते हैं।
जी
जो बात हम कई साल से कह रहे हैं उत्तर प्रदेश में, आप बार बार टोकते हैं हमें कि bjp की सरकार ओबीसी और दलित समुदायों की नौकरियों में आने से रोक रही है, उनके हक मार रही है।
ठीक है,
वो भी इनकी मंत्री कह रही हैं, केंद्रीय मंत्री जो मोदी जी की सरकार में हैं, अनुप्रिया पटेल पत्र लिख के कह रही हैं कि यूपी में ओबीसी को भर्ती होने से रोका जा रहा है।
अनुप्रिया पटेल, बिल्कुल बिल्कुल, आपने उन्होंने चिट्ठी लिखी, बाकायदा बाकायदा चिट्ठी लिखी, सही ये, ये बात उन्होंने, उन्होंने आप, उन्होंने प्रश्न खड़ा करा, उन्होंने प्रश्न खड़ा करा और शासन जवाब देगा। सुधांशु त्रिवेदी, इतना ना समझ तो कोई नहीं होगा।
इन्होंने बहुत सही बात, कोई ना समझ नहीं है, वो बहुत समझदार हैं, उनको पता है बीस फीसदी तो पक्का वाला वोट है और ये अस्सी फीसदी में तो खूब टुकड़े टुकड़े करने हैं।
हाँ
अभी बोले ना, अगड़ा पिछड़ा, दलित सवर्ण, तमिल हिंदी, उत्तर दक्षिण, खूब बीस फीसदी अपना है, अस्सी में टुकड़े करना है। ना समझ नहीं है, क्योंकि हिंदू समाज में एक भी जाति ऐसी नहीं जो बीस परसेंट हो।
इसलिए उनको अच्छी तरीके से पता है, इसलिए वो बहुत समझदारी के साथ चल रहे हैं। और इसलिए जो माननीय प्रधानमंत्री जी ने कहा ये प्रयोग है, मैं प्रयोग बता रहा हूं।
हेलो।
इनके कर्नाटक के कार्यकारी अध्यक्ष रहे जो वर्तमान में पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर हैं सतीश जारकीहोली, उन्होंने शब्द बोला था हिंदू शब्द गंदा है। इनके यात्रा में जो भारत जोड़ो यात्रा थी, तमिलनाडु में एक ऐसे पादरी शामिल हुए थे जिनका नाम है जॉर्ज पुनैया, जिन्होंने कहा है कि मैं जूते इसलिए पहनता हूं कि भारत की धरती को पवित्र मानता हूं।
एक आपके, मैं उस लोकसभा सांसद का नाम भूल रहा हूं, लेकिन उन्होंने अपनी शपथ के बाद बाकायदा हिंदू राष्ट्र का उद्घोष कर दिया। उन्होंने जय हिंदू राष्ट्र बोला, मतलब जब शपथ के बाद एक नारा लगाते तो उसने जय हिंदू राष्ट्र बोला। तो आ, कुछ विडंबना इनके यहां भी हो सकती है, लेकिन गलती तो सबके यहां हो सकती है। छोटी सी बरेली के सांसद है, मुझे ध्यान में आ गया, बरेली के सांसद है जी, बरेली के सांसद, यस
नहीं, आपने कहा वो वो बरेली के सांसद छत्रपाल सिंह गंगवार थे, परंतु हाँ बरेली के सांसद छत्रपाल सिंह गंगवार थे, मगर मैं तो यहां यह कहना चाहूंगा हिंदू शब्द यहां का है, राष्ट्र शब्द यहां का, मगर जय फिलिस्तीन भाई बाहर के देश पे जय फिलिस्तीन। और मैं जय फिलिस्तीन भी ऐसे नहीं बोला, सुनिए, ओवैसी ने हवा में नहीं बोला। congress पार्टी ने सीडब्ल्यूसी में इजराइल हमास की लड़ाई में फिलिस्तीन के पक्ष में प्रस्ताव पारित किया।
ठीक है, आपने you made your point. जी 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 जी,
नहीं, दूसरी बात सुनिए, सोनिया गांधी ने आर्टिकल्स लिखे फिलिस्तीन के पक्ष में इजराइल हमास के संदर्भ में। प्रियंका गांधी का ट्वीट है, अगर अंतर्राष्ट्रीय विचारों पे है तो क्या चीन ताइवान के ऊपर कोई आर्टिकल आपने देखा है? कोई सीडब्ल्यूसी का प्रस्ताव देखा है?
मैं विषय ये ये बड़ा विषय हो जाएगा और इंटरनेशनल विषय हो जाएगा।
कभी कुवैत और इस पे देखा है? भारत चीन पे देखा है?
मैं कहता हूं कि हम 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 विषय पर आ जाते।
इसलिए
नहीं नहीं जी जी जी, मुझे मुझे पता है आप अंतर्राष्ट्रीय मामलों के जानकार हो, आप इस पर बोलना चाहोगे, लेकिन मृत्युंजय तिवारी, ये क्या हो रहा है, ये क्यों हो रहा है और किस लिए हो रहा है? आप भी हिंदू हैं, हिंसक तो कहीं से नहीं है भैया।
देखिए अमीश जी, bjp का कहीं पर निगाह है, कहीं पर निशाना।
और आपकी?
हमारा तो सीधा निशाना है कि देश को संवारना है, देश को सजाना है, देश को बनाना है।
एक ही जगह निगाह, एक ही जगह निशाना।
ये हिंदू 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 भगवान राम का नाम जपते रहे, अयोध्या का हमने मंदिर बना दिया, हो गया क्या? देखिए सब चीज का एक सीमा है, उस सीमा को पार करने के बाद फिर धैर्य जो है लोगों का जवाब दिया जाता है।
अरे वो सीमा हैदर भी सीमा पार करके यहीं आ गई है।
नहीं देखिए, कोई भी सीमा, कोई भी सीमा हिंदू हिंदू इसलिए हिंसक हो ही नहीं सकता, ना कोई हिंदुस्तान का व्यक्ति बोल सकता है।
अरे तो महाराज ये राहुल जी को समझाइए,
इसलिए दुनिया में हम तो कह रहे दुनिया में कहा जाता है सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, ये हिंदुओं के बल पर कहा जाता है। अब सुधांशु जी कह रहे थे इनके विद्वता पर कोई सवाल नहीं है, लेकिन विचारधारा पर सवाल खड़े हम करेंगे। सवाल यह है कि आप rahul gandhi जी क्या कह रहे हैं कि अहिंसा से देश चलेगा, ये देश गांधी जी के रास्ते पर चलेगा, ये देश गोडसे के रास्ते पर नहीं चल सकता है। अगर ये कहा जा रहा है कि आप
अगर इतना कहते तो सही था। उन्होंने बोला हिंदू का मतलब अहिंसा हिंसा हिंसा, यही उन्होंने बोला।
देखिए, देखिए राहुल गांधी, हम दावे के, हम दावे के साथ कह सकते हैं श्री rahul gandhi जी ने bjp आरएसएस को लेकर कहा, उनकी नीतियों को लेकर कहा, लेकिन
माफ करिए, हिंदू का मतलब हिंसा हिंसा हिंसा। ओके, ये आप लोग एनडीए में एनडीए के पार्टनर के बाद आप लोगों ने ऐसे ही कह दिया, चिराग पासवान ने बयान दे दिया कि गलत बयान है, दूसरी तरफ से शिवसेना ने बयान दे दिया, जेडीयू के कई सांसदों ने बोला कि rahul gandhi ऐसा कैसे बोल सकते हैं, हम सदन में थे जब ये सब कुछ हुआ। वो कह रहे हैं हमारा तो टारगेट bjp और आरएसएस था, हमारा टारगेट हिंदू था ही नहीं। आप गलत मतलब निकाल रहे हैं, जानबूझ के निकाल रहे हैं, एजेंडा आपका है, प्रोपेगेंडा आपका है।
आप एक बात बताइए अमिश देवगन जी कि rahul gandhi के कितने बयानों का किस किस तरह से हम लोग इंटरप्रेशन करें, या जो वो बोलते हैं उतना भर माने, क्या माने उनके बारे में? विपक्ष का नेता यदि कह दे किसी एक खास कम्युनिटी को कि वो जो अपने आप को हिंदू कहता है वो नफरत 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 हिंसा हिंसा, क्या rahul gandhi ने वो कहानी नहीं पढ़ी उस ऋषि मुनि की कि एक ऋषि मुनि एक बिच्छू को बचा रहे थे, बिच्छू डंक मार रहा था लेकिन ऋषि बार बार बचाते। तो हिंदी का स्वभाव तो इतना निर्मल और सरल है, क्या rahul gandhi पूरे जीवन इस देश में इस, इतनी बात नहीं समझ पाए? एक विपक्ष का नेता बहुत टारगेट से ये बात बोल के चला गया है और बाद में जब वो फंस गया है तो उसकी इंटरप्रिटेशन दे रहा है। बहुत अच्छा कहा मृत्युंजय तिवारी जी ने कि हिंदू हिंसक नहीं होता, और भारत अगर एक हिंसक देश होता, आदिकाल से ये हिंदू सभ्यता इस देश में है, सनातन संस्कृति इस देश में है, और यहीं से अहिंसा शब्द दुनिया में निकला, चाहे वो बौद्ध दर्शन से हो, चाहे महावीर दर्शन से हो, चाहे भगवत गीता से हो। तो हिंदू सार्वभौमिक रूप में बहुत अहिंसक है और दुनिया को प्यार करने वाला है, और सभी धर्मों को विवेकानंद जी ने कहा कि जो भी दुनिया के देश के धर्म सताए हमारे देश में आए, सबको हमने गले लगाया और सब हमारी संस्कृति में रच बस गए। तो जो टारगेट सुधांशु जी कह रहे हैं कि उनका कोई टारगेट है, अगर वो ऐसी बात करके कुछ हासिल करना चाहते तो वो हासिल नहीं होगा, क्योंकि आज तक दूसरे धर्म के किसी लोगों ने भी हिंदू पर हिंसक होने का आरोप नहीं लगाया।
ठीक है, मैं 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 तस्लीम रहमानी आपके पास जाता हूं।
यह बहुत बड़ी बात है।
आप कैसे जो rahul gandhi का भाषण है उसको आप कैसे इंटरप्रेट करते हैं, जिसमें उन्होंने बहुत सारे धर्मों का जिक्र करा, लेकिन हिंदू को लेकर जो बात बोली वो उस पर देश के प्रधानमंत्री को सदन में खड़ा होना पड़ा, और ऐसे कम ही मौके आए हैं कि प्रधानमंत्री ने खड़े होकर टोका है बीच में।
देखिए, मैं rahul gandhi जी के संपर्क में भी नहीं हूं और उसकी मुझे ज़रूरत भी नहीं है, इसलिए मुझे उनको डिफेंड करने की कोई ज़रूरत नहीं है। दूसरी बात यह कि इस देश में 140 करोड़ लोग बेवकूफ़ नहीं हैं और इस इलेक्शन के नतीजे ने यह बता दिया कि अब जनता कितनी समझदार है। मसला यह है, मसला यह है कि इस देश में हिंदू का नकाब पहन के भारतीय जनता पार्टी पिछले 40 साल से लफ्ज हिंदू को, हिंदू को जीती नहीं है, नकाब पहनती है और उसके जरिए सत्ता की राजनीति साधती रही है। 40 साल से सबने देखा है, उसके लिए खौफ बपा किया पूरे के पूरे हिंदू समाज में। अरे त्रेता काल से हिंदू यहां पर और उससे भी पहले से हिंदू रहा, कभी हिंदू को कोई खतरा ना पहले कभी था, ना आज है, ना कल होगा। ना rahul gandhi ये बेवकूफी करेंगे, ना जनता करेगी। जनता ने भी उसको रिएक्ट नहीं किया, जितने लोगों ने रिएक्ट किया bjp के लोगों ने रिएक्ट किया, चाहे दिल्ली में किया हो या गुजरात में किया, सब bjp के लोग थे। अब प्रधानमंत्री जी अगर चार मरतबा या एक मरतबा खड़े होकर रिएक्ट कर रहे हैं तो खौफ कितना है ये समझना चाहिए।
किस चीज का खौफ?
लोगों के हाथ से मुट्ठी से सत्ता निकली चली जा रही है।
पर प्रधानमंत्री तो मोदी है।
दो सौ तो दो सौ चालीस दो सौ चालीस, ये दो बैसाखियां जिस दिन गिर जाएगी सत्ता खत्म हो जाएगी, ये खौफ उनके मन में समा चुका है, इसलिए उन्होंने ये मुद्दा उठाया है।
लास्ट टाइम congress की 240 कब थी?
सुनिए, मैं 240 जब भी मुझे वोट गिन के बताइए, 100 करोड़ से ज्यादा हिंदू इस मुल्क में वोटर है और 65 करोड़ लोगों ने वोट किया है।
कब थी बताइए भाई, बताइए ना।
bjp को कितना वोट मिला है? 23 करोड़ वोट। और वो 23 करोड़ वोट भी पूरा का पूरा हिंदू नहीं है, उसमें सिख भी शामिल है, ईसाई भी शामिल है, मुस्लिम भी शामिल है। हार्डली पैंसठ करोड़ पैंसठ करोड़ लोग जिन्होंने वोट डाला, उसमें से मैं कहने का प्रयास यह कर रहा हूं कि डेढ़ सौ साल से हिंदुत्व के नाम पर सनातन धर्म नहीं, डिबेट की जरूरत है आज इस देश को कि सनातन धर्म और हिंदुत्व में फर्क क्या है।
आप कहने का क्या प्रयास कर रहे हैं? आप कहने का क्या प्रयास प्रयास नहीं, आप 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 अर्थमेटिक में उलझा रहे हैं। आप कहने का क्या प्रयास कर रहे हैं कि बीजे जी ओके,
राजीव गांधी को हिंदुत्व का लफ्ज इस्तेमाल करना चाहिए था। हिंदुत्व एक पॉलिटिकल आइडियोलॉजी है, सनातन धर्म एक धर्म है और इसके बीच एक डिबेट अब होनी चाहिए।
राजीव गांधी तो चले गए, rahul gandhi की आप बात कर रहे हैं। ओके ओके, सुधांशु त्रिवेदी,
सनातन धर्म के प्रतीकों का मिसयूज कर रही है भारतीय जनता पार्टी, मिसयूज कर रही है।
मतलब आप कह रहे हैं कि तस्लीम रहमानी कह रहे हैं कि हिंदू हिंदुत्व और सनातन धर्म के बीच में एक बहस की जरूरत है। ओके सुधांशु जी,
देखिए, अनादिकाल की बात तो छोड़िए, मैं पिछले सौ साल की बात कर रहा हूं। जब नेताजी सुभाष चंद्र बोस कलकत्ता से गए थे तो काबुल में जाके रहे थे ना, मेहरोत्रा जी की दुकान में। अब कोई काबुल में मेहरोत्रा जी बचे? बोलिए, सिर्फ सौ साल पहले की बात।
नहीं, आप डेविएट मत कीजिए। मुझे हिंदुत्व शब्द बताइए कब से
और सुनिए, अब सर, अब मैं बता रहा
ए,
इस देश में बोला जा
हूं,
ए, एक एक
रहा है?
अपने अपने टर्न पे सर
एक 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 करके,
हिंदुत्व शब्द कब से इस देश में बोला जा रहा है आप बताइए।
सुनिए, मैं आपको बताता हूं, 1950 तक
अगर आप सौ साल की बात कर रहे हैं, मैं भी उसी की बात कर रहा हूं। गर्वमान्य और बड़े पढ़े लिखे आदमी हैं, विद्वान आदमी हैं।
ठीक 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 है,
मैं आपसे पूछ रहा हूं, हिंदुत्व शब्द इस देश में कब से यूज किया जा रहा है?
ओके सुधांशु त्रिवेदी जवाब जवाब जवाब, फिर मैं ऑडियंस के पास आ रहा हूं।
बृहस्पति आगम में लिखा है, हिमालय समारंभ यावत इंदु सरोवरम तद्देव निर्मितम देशम हिंदुस्थानम प्रचक्षते।
देखिए फिर ये मुझे डेविएट कर रहे हैं, ये मेरे सवाल का जवाब नहीं दे रहे,
हिंदुस्तानम शब्द लिखा हुआ है वहां पुराण में, और आप कह रहे नहीं है।
नहीं लिखा हुआ है।
दूसरा मैं आपसे कह रहा हूं, अब फिर या क्या
अरे नहीं, सुनिए,
आपने
वो बार बार बीच में बोलने
डेढ़ सौ
महापुराण पढ़ा है क्या?
लगते हैं। अब
डेढ़ सौ साल
आप
आप लगातार बोल रहे हैं।
नहीं, मुझे मालूम है हिंदुत्व का शब्द, हिंदुत्व, मैं हिंदू की बात नहीं कर रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं कि आप डिफेंड कर रहे हैं इनको,
आपने महापुराण पढ़ा है? नहीं पर ज, नहीं तो आप अपनी टाइम पे कोट करिए ना, आप अपनी टाइम पे अगर
अब
वो खुद
ओके, आप अपनी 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 अपनी
चलिए, ये डेढ़ सौ साल
डिफेंड कर लेंगे, वो
टाइम पे बोलना पड़ेगा, अपनी अपनी
पहले कह रहे हैं, सुनिए
खुद डिफेंड कर लेंगे।
टाइम पे, अपनी अपनी टाइम पे बोलना पड़ेगा।
सुनिए, 400 साल पहले छत्रपति शिवाजी के समय में छत्रपति शिवाजी के लिए लिखा गया है, राखी हिंदुवानी हिंदुवान का तिलक राखो, स्मृति पुराण राखो, वेद धुनि सुनी में, और शाही के सपूत शिवराज शमशीर तेरी दिल्ली दल दाब के दीवार राखे धुनी में।
सुधांशु जी
हिंदुवानी क्या है भाई?
मैंने हिंदू की बात ही नहीं की, मैंने हिंदू की बात नहीं की, आप ऐसे ही डेविएट कर रहे हैं।
हिंदुवानी हिंदुत्व नहीं है। अब हिंदुत्व, हिंदुत्व, अब मैं बता रहा हूं, सुनिए,
मैं
प्लीज प्लीज
अलबरूनी के टाइम में,
हिंदुत्व वर्ड की बात कर रहा
प्लीज,
अब देखिए
हूं,
ये नहीं,
गलत बात है, आप
मैंने हिंदू की बात
ये
लगातार आप बीच में बोल रहे हैं।
नहीं की, आप
प्रोसीजर, एक सेकंड एक सेकंड
अच्छा चलिए,
मुझे डेविएट कर रहे हैं।
एक सेकंड एक second, respect respect other panelist, respect other panelist.
मैंने सिर्फ कहा, मैं ये कह रहा हूं हिंदुत्व एक पॉलिटिकल आइडियोलॉजी है, और ये कब से इस्तेमाल हुआ, ये कब इस...
वो आपके बीच में नहीं बोले, आप तीन साढ़े तीन मिनट बोले, वो आपके बीच में नहीं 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 बोले।
अलबरूनी ने बताया है कि 300 सालों तक अरब आक्रमण के बाद महमूद गजनी तक काबुल में जिनका राज था, उस उस डायनेस्टी का नाम था हिंदू शाही जिसके जयपाल और धर्मपाल थे। अब करें हिंदू शब्द इनको अभी सौ डेढ़ सौ साल पहले नजर आ रहा है।
मैं हिंदुत्व की बात कर रहा हूं, बार बार कह रहा हूं, और ये डेविएट कर रहे हैं उसको।
हिंदू कुछ कहां से नजर आया है? अरे भाई डेविएट क्या कर रहे हैं? हिंदुवानी और हिंदुत्व में क्या अंतर है?
हाँ बताइए, वो वो आपको बताना पड़ेगा।
अच्छा अब आपको बताता हूं,
सावरकर का आपको
अच्छा ठीक है,
सुनिए, अब
नाम लेते हुए आज
आपने बोला,
बता रहा हूं,
शर्म आ रही है, आज आपको
ओके ओके,
जिसको आज आप हिंदुत्व कहते हैं वो भी मैं बता दे रहा हूं।
सावरकर का नाम लेते हुए शर्म आ रही है जिसने हिंदुत्व पे किताब लिखी।
शिवाजी, अब देखिए क्या तरीका भाई, आप लगातार, अब सुनिए, इनको कह रहे हैं आज के हिंदुत्व में और उस जमाने का हिंदुत्व में इनको डेफिनेशन है, तो मैं ये बता देना चाहता हूं कि वहां यह भी लिखा गया है कि कुंभकर्ण असुर अवतारी औरंगजेब काशी और प्रयाग में दुहाई फेरी रब की, और तोड़े देव देवालय शहर मोहल्ले के लाखों मुसलमान किए, माला तोड़ी सब की, और काशी करबला होती, मथुरा मदीना होती, शिवाजी ना होते तो सुन्नत होती सबकी।
एक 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 करके प्लीज सर, एक मिनट जी,
यही तो अब भी कह रहे हैं काशी मथुरा की बात थी, औरंगजेब जो था वो विलन था, यही तो है।
ये ये देखिए, ये खौफ है, ये डर बोल रहा है,
अब कह रहे हैं नहीं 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 वर्ल्ड होना चाहिए, इसलिए मैं कह रहा हूं
ठीक है, एक ही,
ये डर बोल रहा है।
हिंदुत्व क्या है, डर
क्योंकि क्योंकि
और मैं मैं आपके इस
नहीं बोल रहा है।
चर्चा हुई
अब सुनिए
ट्रैप पे नहीं आऊंगा, मैं इस ट्रैप पे नहीं आऊंगा आपके, मैं फिर पूछूंगा हिंदुत्व क्या है।
हिंदू हिंदुत्व पर, और मैं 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 कई बार इस बात को बोल चुका हूं और मुझे लगता है कि इस मंच पे बोलनी चाहिए।
एक मिनट, मैं एक लाइन बोलना चाहता हूं, ए, एक लाइन अमीश जी, अमीश जी मैं एक लाइन,
जैसे सूर्य और सूर्य की रोशनी अलग नहीं है, जैसे फल और फल का रस अलग नहीं है, ऐसे ही हिंदू और हिंदुत्व अलग नहीं है, एक ही है। ओके
अच्छा ये ये पुरुष हैं आप, तो पुरुषत्व है कि नहीं आपके अंदर? पुरुष के अंदर पुरुषत्व है कि नहीं? तो हिंदू के अंदर हिंदुत्व है।
ये देखिए,
हिंदू देखे, हिंदू और हिंदुत्व में बहुत फर्क है। हिंदू हमारा धर्म है जिस पर हमें गर्व है, हम हिंदू हैं, हम गर्व से कहते हैं कि हम हिंदू हैं। और हिंदू धर्म बहुत शानदार, बहुत शानदार, बहुत उदार, बहुत प्रेम का, मोहब्बत का, भाईचारे का धर्म है।
जैसे समाजवाद और सफाई में फर्क है।
श्योर,
और हिंदुत्व एक राजनीतिक विचारधारा जिसे सावरकर ने दिया नाम। हिंदुत्व किताब उन्होंने लिखी 1930 में जब वो जेल में थे।
जी,
हिंदुत्व शब्द पहली बार सावरकर की किताब हिंदुत्व में आया है। अब अब हम जो उन्होंने उदाहरण दिए जितने भी, वो सारे हिंदू के दिए।
चलिए सर मैं उसी पर आता हूं।
जो जो कविता पेश कर रहे थे वो हिंदू
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो rahul gandhi ने हिंदुत्व का नाम लिया था या हिंदू का नाम लिया था, इस पर भी क्लैरिफाई दे दीजिए, क्योंकि rahul gandhi ने जो कोट करा, rahul gandhi ने जो बोला, मैं बोलता हूं, rahul gandhi ने बोला जो लोग अपने आप को हिंदू कहते हैं वो 24 घंटे हिंसा हिंसा हिंसा, नफरत नफरत नफरत, आप हिंदू हो ही नहीं, उसमें हिंदुत्व का ही नहीं था।
एक मिनट। नहीं, rahul gandhi ने, rahul gandhi ने ये कहा था,
अगर इस परिभाषा से भी आते हैं, इस परिभाषा से भी आते हैं, तो rahul gandhi ने हिंदुत्व की बात नहीं करी, हिंदू की बात करी।
भाषा
एक एक
दो वाक्य, दो वाक्य।
जी,
rahul gandhi इशारा करके कह रहे थे कि ये जो अपने आप को हिंदू कहते हैं वो bjp और आरएसएस के हिंदुओं के लिए कह रहे थे। ये लोगों को हिंसक बनाने का प्रयास करते हैं
तो bjp और आरएसएस बोलते थे, हिंदू को कहलाने की
तो भगवान के नाम की शपथ
सारे।
जरूरत थी।
काहे नहीं लिए बताइए? अगर इतने
ये हो सकता है हिंदू
नहीं, शपथ,
बड़े हिंदू थे तो ईश्वर के नाम की शपथ
और bjp
अब
क्यों नहीं लिए?
आरएसएस के ना हो।
शपथ का जो पूछ रहे हैं, सत्य और निष्ठा के बिना ईश्वर का क्या महत्व है?
जी
जहां सत्य और निष्ठा है तो ईश्वर अपना आप है।
भैया ये सब नास्तिक लोग सत्यनिष्ठा क्या, भैया यही चक्कर है।
आप बिना सत्य के ईश्वर को मानते हैं? जब सत्य और निष्ठा है तो ईश्वर कहां अलग
तो ईश्वर की शपथ पहले ली थी, काहे नहीं ली?
अब
रह गए?
अब काहे बदल गए?
सत्यप्रकाश जी की बारी है। सत्यप्रकाश जी, सत्यप्रकाश जी, राहुल जी वो कह नहीं रहे थे जो मोदी जी समझ गए।
कितना बदल गया ईमान, कितना बदल गया इंसान नहीं, कितना बदल गया ईमान।
राहुल जी वो कह नहीं रहे थे जो सुधांशु त्रिवेदी समझ रहे हैं। राहुल जी वो कह नहीं रहे थे जो चिराग पासवान, जेडीयू के कई नेता ललन सिंह समझ रहे हैं। वो कह ही नहीं, कहा ही नहीं था उन्होंने।
अब देखिए क्या है कि rahul gandhi जी की राजनीति जिस धुरी पर टिकी हुई है और जिस फ्रस्ट्रेशन पर टिकी हुई है कि तीन बार नकार दिए गए हैं, तो वो विपक्ष के नेता के हैसियत के तौर पर कोई कोई चित्र ला करके हिंदू धर्म को अलग-अलग ढंग से वो बता भी रहे कि हिंदू डरता नहीं।
आखिर वो ये भी बताने की कोशिश कर रहे हैं किसी धार्मिक ग्रुप को कि आपको कोई डराने की कोशिश कर रहा है, जबकि बात ऐसी बिल्कुल नहीं है। संविधानवाद है देश में, तो rahul gandhi उस समय संविधानवाद कहां भूल गए जब वो हिंदू को पूरे हिंसक बताने लगे। मेरा मानना है कि rahul gandhi जी को इस बात के लिए सार्वजनिक रूप में माफी मांगनी पड़ेगी।
जी मृत्युंजय तिवारी, मृत्युंजय तिवारी
जी देखिए, बड़ा अफसोस होता है, सत्ता में तो ये आ गए हैं, लेकिन जब rahul gandhi जी ने अपने विपक्ष के नेता के रूप में पहली बार भाषण उन्होंने किया तो उन्होंने हर एक उस मुद्दे को उठाया जिससे जनता का सरोकार था, चाहे वो नीट प्रश्न पत्र परीक्षा का लीक का मामला हो, मणिपुर का मामला हो, किसानों का मामला हो, लेकिन ये सारे मामले भूल गए और विषय क्या बना?
बिल्कुल उठाया, बिल्कुल उठाया
वो कह रहे हैं bjp को जो लोग करते हैं सांकेतिक रूप से, तो ये कह रहे हैं हिंदू हिंदू, अरे ये मुद्दा क्यों?
सर। एक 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 आपने, चलिए मैं, आपने बोला हिंदू, हिंदू और हिंदुत्व पर उनको मिस इंटरप्रेट कर दिया भारतीय जनता पार्टी ने, एनडीए ने, जेडीयू ने, चिराग पासवान की पार्टी ने, इन सबने, शिवसेना ने गलत इंटरप्रेट करा। राहुल जी अग्निवीर पर क्या बोले? मैं इस, इस देश की दर्शकों को बताना चाहता हूं, उन्होंने बोला अग्निवीर यूज एंड थ्रो मजदूर है।
देखिए,
मतलब मैं कहता हूं कि अग्निवीर योजनाओं में खामियां होंगी जिनको दुरुस्त करा जा सकता है, इसमें कोई बात नहीं है, लेकिन यह कहना अग्निवीर के अंदर जो काम कर रहे हैं वो देश को समर्पित है, वो यूज एंड थ्रो मजदूर है, क्यों कहना, ये क्यों कहना था?
यूज एंड उन, उन, उन्होंने ये कहा कि जब चार वर्षों के लिए सांसद भी चुने जाते हैं तो वो पांच वर्षों के लिए चुने जाते हैं, लेकिन जब चार वर्षों के लिए ही उनको उनकी नौकरी की गारंटी है तो उस पर rahul gandhi जी ने कहा।
जी ठीक है, लेकिन लेकिन जब प्रधानमंत्री मोदी बोले, जब प्रधानमंत्री मोदी बोले, और ये राजकुमार भाटी और मृत्युंजय तिवारी आपको दोनों को ज्वाइंट इसका जवाब देना चाहिए, जब प्रधानमंत्री बोले, राहुल जी ने मुद्दे उठाए और उनको सत्ता पक्ष ने शांति से सुना, जबकि सत्ता पक्ष का स, की संख्या 300 के आसपास थी। नहीं, नहीं, शांति से सुना, नहीं ना, बिल्कुल शांति से
शांति से नहीं सुना,
पूरी तरह सुना था,
सुना गया, बिल्कुल शांति से सुना गया।
नो नो नो
किसी ने डिस्टर्बेंस नहीं किया।
अच्छा, लेकिन लेकिन प्रधानमंत्री जब बोले पूरा टाइम हंगामा रहा और राज्यसभा में तो वॉकआउट हो गया।
खड़गे जी को पूरी तरह सुना हम लोगों ने।
जब rahul gandhi जी, जब एक मिनट,
तो प्रधानमंत्री ने मणिपुर पे बोला, नीट पे बोला, अग्निवीर पर बोला, महंगाई पर बोला, इकोनॉमिक्स पे बोला, और किस पे बोलेंगे और?
अच्छा एक मिनट, rahul gandhi जी की जीत उसी समय हो गई, जनता का दिल उसने उन्होंने जीत लिया जब rahul gandhi जी के भाषण में आदरणीय प्रधानमंत्री जी खड़े हो गए और राजनाथ सिंह जी खड़े हो गए, शिवराज सिंह जी खड़े हो गए, आदरणीय अमित शाह जी खड़े हो गए।
ओके, सुधांशु द्विवेदी, चलिए यही rahul gandhi जी की जीत है। ओके ठीक है, सुधा, ओके, वो कह रहे कि आपके चार, आपके तीन चार बड़े नेता जो हैं वो तमाम लोग खड़े हो गए, शिवराज सिंह चौहान, अमित शाह, राजनाथ सिंह, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी।
इसका मतलब है सीधे तीर निशाने पर लगा।
अच्छा, सत्यप्रकाश भी कहना चाह रहे हैं, एक सेकंड, सत्यप्रकाश भी कहना चाह रहे हैं, then Sudhanshu Dwivedi.
नहीं, एक चीज पे और फोकस करना चाहिए आपको अमीश जी, एक चीज पे और फोकस करना चाहिए जो आप मिस कर रहे हैं।
मैं बिल्कुल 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 आपको नहीं नहीं, मैं एक सेकंड आ रहा हूं,
rahul gandhi जैसे ही खड़े हुए,
नहीं, देश
एक सेकंड,
bjp के सांसदों ने मोदी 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 नारे लगाने शुरू कर दिए, शोर मचाना शुरू कर दिया।
ठीक है ठीक है, ओके ओके ओके,
तो शुरुआत तो इन्होंने की हल्ला करने की।
ये गर्व का विषय है कि rahul gandhi जब इस देश की संविधान के पिलर पर हमला कर रहे थे, इस देश की संविधान की मूल भावना पर हमला कर रहे थे, इस देश की संस्कृति पर हमला कर रहे थे, तो क्या इस देश का प्रधानमंत्री सदन में चुपचाप कुर्सी पे बैठा रहता? क्या इस देश का गृह मंत्री चुपचाप कुर्सी पे बैठा रहता? वो खड़े होकर के उसको चुनौती दी कि आपने गलत बात करी है और गलत को गलत कहना सत्ता पक्ष की जिम्मेदारी है।
ठीक है, okay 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 okay.
ये तो ऐसा दिल जीतने की बात कही कि मैच में कोई बॉलर ने गलत बॉल फेंक दी, अंपायर ने टोका, नो बॉल है, कहा देखो अंपायर को बोलना पड़ गया इसलिए मैं मैच जीत गया। उस ढंग की आप बात करने का प्रयास कर रहे हैं। अभी हमारे भाटी जी ने कहा कि हम मुद्दे की बात नहीं करते।
भाटी जी,
जनाब, मैं याद दिलाना चाहता हूं, आप लोगों को हिंदू शब्द से इतनी नफरत है कि हम लोगों के बचपन के ज़माने में याद करिए, जब भारत की ग्रोथ रेट दो परसेंट होती थी तो उसे हिंदू ग्रोथ रेट कहा गया। उसका क्या हिंदू से लेना देना था? पूरी दुनिया में भारत का मजाक उड़ाया गया। ये जो लोग कहते हैं कि इनको हिंदू शब्द समझ में आता है, हिंदुत्व तो नहीं समझ में आता है, पूरे दौर में जब इनकी सरकारें रही, डेढ़ percent, one point eight percent, दो परसेंट रेट ऑफ ग्रोथ। मैं पूछना चाहता हूं, जब आप लोगों की सरकार थी जिसको आप कहते हैं हिंदू मैं मानता हूं, कितना था फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व? एक बिलियन के नीचे उन्नीस सौ इक्यानवे में सोना गिरवी रखा गया था। और जब हिंदुत्व वालों की सरकार आई, अटल जी की सरकार, साढ़े पांच छह परसेंट, सौ बिलियन पहुंचा 2004 में। मोदी जी की सरकार में 500 बिलियन पहुंचा फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व, आज साढ़े छह सौ बिलियन फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व। आज ग्रोथ रेट कितनी? 8.2 परसेंट, तब थी 2 परसेंट, तब महंगाई 26 परसेंट, बारह परसेंट, सोलह परसेंट, सत्रह परसेंट, आज महंगाई 5 परसेंट से कम, 4.75 परसेंट। और तब कोई भी आता था घुसकर मारकर चला जाता था, जब इनके हिसाब से हिंदू वाली सरकार थी। अब हिंदुत्व की सरकार है, जाते हैं घुस के मार के चले आते हैं। इसलिए हम बिल्कुल कहना चाहते हैं कि हम हिंदुत्व की सरकार की। और दूसरी बात मैं पूछना चाहता हूं, उन्होंने कहा नीट पे, मणिपुर पे डिजिटल डाटा का जमाना है, जाके देख लीजिए विपक्ष के कितने लोगों ने कितना प्रतिशत बोला है नीट और मणिपुर पे।
यस,
फोटो नीट और मणिपुर के लिए क्या है कि भगवानों के लिए क्या है? इसका मतलब आप तैयारी से आए थे कि आपको यह विषय उठाना है। इससे rahul gandhi पूरी तरीके से एक्सपोज हो गए। और जिस ढंग की भाषा का प्रयोग किया, उनके लिए तो मैं ये कहना चाहूंगा कि लहजे में बदजुबानी, लहजे में बदजुबानी और चेहरे पे नकाब लिए फिरते हैं, और जिनके खुद के बही खाते बेहिसाब बिगड़े हैं वही हमसे सारा हिसाब लिए फिरते हैं।
ठीक है। राजकुमार भाटी, राजकुमार भाटी एक सेकंड, मैं आपसे आ रहा हूं। राजकुमार भाटी, हमने ये भी देखा सदन के अंदर अखिलेश जी भी बैठे थे, अखिलेश जी ने उतना हंगामा नहीं आ, अखिलेश जी ने हंगामा नहीं किया, लेकिन rahul gandhi उकसा रहे थे और कह रहे थे अपने सांसदों को वेल में आइए।
हाँ, अखिलेश जी ने ऐसी कोई हरकत नहीं की।
लोकसभा में वो तस्वीर जारी हुई अगले दिन। क्या आपको लगता नहीं है ये सब कुछ अवॉइडेबल था? अखिलेश जी नहीं आए, क्या अखिलेश जी गलती कर रहे थे, राहुल जी सही कर रहे थे?
नहीं आए तो वो इसलिए नहीं थे कि उस दिन अखिलेश यादव जी का जन्मदिन था, वो उसमें व्यस्त थे लखनऊ में।
बहुत बड़ा आयोजन था, इसलिए वो लोकसभा में नहीं, ये
नहीं पर नहीं नहीं सदन में तो थे ना
भाई
हँसी की
ना सदन में सदन में
सदन में थे, वेल में नहीं आए।
नहीं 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 नहीं,
अब वो संग, अच्छा
थे, वेल में नहीं आए।
जिस दिन rahul gandhi का भाषण हो रहा था अखिलेश जी सदन में नहीं थे।
नहीं, जो जो
अखिलेश जी लखनऊ थे,
अगले हंगामे वाले दिन
हंगामा ना ना हंगामे वाले
लखनऊ पार्टी ऑफिस
मोदी जी के
दिन, हंगामे वाले दिन,
पर हाँ। मैंने
भाषण वाले दिन,
हंगामे वाले दिन की बात।
कहा आप उस दिन के लिए कह रहे हैं,
मतलब इन्होंने माना कि वेल में
नहीं नहीं आप
लेकिन
जाना एक खराब चीज थी जो उस दिन उन्होंने करना उचित नहीं समझा अपने जन्मदिन वाले दिन,
लेकिन सुधांशु जी ने जितनी बढ़िया तस्वीर मोदी जी के शासन की खींची है, मैं तो आश्चर्यचकित हूं। अब आम का सीजन है, आम पक जाते हैं जब ज्यादा तो आम टपक जाता है। बाग में इतने आम नहीं टपक रहे जितने इनके पुल टपक रहे हैं पूरे देश में। दस बारह पुल गिर चुके हैं।
ये तो पॉइंट है।
जो राम मंदिर इनका सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है, उसके गर्भगृह टपक रहा है, वहां पानी भर गया, सड़कें धस रही हैं जगह जगह, रामपथ धस गया, एयरपोर्ट टपक रहे हैं।
इनके जमाने के बने हुए।
मोदी जी का विकास तो चिंगाड़ चिंगाड़ के बोल रहा है कि इसमें भ्रष्टाचार हुआ है, सारे इतना इतना बुरी हालत है, परीक्षाएं लीक हो रही हैं, पर, पर्चे आउट हो रहे हैं सारे, कोई परीक्षा ठीक से, हाँ लीकेज मंदिर में भी है और परीक्षा में भी है, लीकेज का प्रॉब्लम है।
ओके, लीकेज का प्रॉब्लम तो है। नहीं, मुझे लगता है मंदिर की लीकेज अलग है और एयरपोर्ट की लीकेज अलग है।
ये लीक, लीक सरकार है और ये वीक सरकार है, ये बैसाखियों पर टिकी हुई
ये लीक सरकार है और ये वीक सरकार है।
देखिए सबसे ज्यादा बारह पुल बिहार में गिरे, गिरे हैं जिसके जमाने में बताया गया है।
सरकार है। आपकी सरकार है, आपकी सरकार है,
अरे साहब ये सारे पुल छह महीने बने थे, सारे पुल छह महीने बने थे।
हाँ सारे इसी शासन में बने थे,
पर मुख्यमंत्री तो नीतीश कुमार थे।
अच्छा सारे इसी शासन में।
सारे इसी शासन में बने थे।
हाँ तो मैं यही कह रहा हूं ना, तो ये बात हो रही है किसके जमाने में बने थे? तेजस्वी जी के पास कौन सा डिपार्टमेंट था? अरे भैया जमीन, पुल, जायदाद सब आप लोग एक एक ही चीज में करे ले
वही गुमराह करने वाली महारत।
ओके, नहीं नहीं,
रहे हैं।
ये तो ये डबल इंजन की सरकार एक अपराध की ओर एक भ्रष्टाचार की ओर, ये 20 साल से सरकार में है।
एक सेकेंड, ठीक है ठीक है, ओके ओके,
देखिए, उन्होंने कहा है कि ये लीक और ये
ये गिरने वाली सरकार है, मतलब
वीक वीक
ये सरकार वीक और लीक नहीं, ये सबसे सटीक सरकार है।
वीक वीक और लीक।
देखिए, जो पुल गिरने की घटना बिहार में हुई उसकी जांच जारी है, जिस जो भी इसमें दोषी होगा, नहीं उसके कारण है, ड्रेजिंग
पर गिरा तो सही पुल ना
नौ गिरे हैं, एक थोड़ी नौ पुल गिरे हैं।
कारण है और डिसिल्टिंग कारण है जिसको कॉन्ट्रैक्ट में दिया गया।
सर, कोई तो कोई हर चीज का कारण होता है।
और नहीं, मैं देखिए, आप एक एक बात समझिए, अगर पुल गिरा है तो सरकार उसको बनाएगी भी और इसको स्वीकार इसको स्वीकार कर नहीं, गिर गिर सकता
इंसान ऊपर भी चले जाता तो कहा जाता कोई कारण होगा। जी जी, ठीक, पर गिरा क्यों?
मैंने इनके इस
है, अगर किसी की गलती होगी तो गिर सकता है।
पर भ्रष्टाचार हुआ,
सरकार में जो पुल बिने,
भ्रष्टाचार हुआ उसकी जांच हो रही है और दोषियों पे कार्रवाई होगी।
ठीक है, चलिए चलिए, वीक और लीक, हाँ बोलिए बोलिए, सवाल सवाल।
वैसे वीक और लीक पे अमीश जी, वीक और लीक से मुझे अचानक याद आ गया, विकी लीक्स में एक बयान आया था rahul gandhi का, जिसमें वो कह रहे थे अमेरिकी अधिकारियों से कि लश्कर तैयबा से ज्यादा खतरनाक हिंदुओं का एग्रेशन है। वैसे मैं ये नहीं कहता विकी लीक्स में जो लिखा सब कुछ सही है, पर आज तक congress पार्टी rahul gandhi ने उसका खंडन नहीं किया।
ओके, आपका सवाल क्या है, पॉइंट क्या है, सवाल क्या है?
जी जी अमीश जी प्लीज माइक मत हटाइएगा, दो सवाल है।
हाँ हाँ
भाटी जी, रहमानी साहब और तिवारी जी।
जी जी जी,
rahul gandhi नीट पर बात करते हैं, अग्निवीर पर बात करते हैं, महिला क्या केवल मणिपुर में है? बंगाल की संदेश खाली में महिला नहीं है, दिनाजपुर में महिला नहीं है। और दूसरी बात, आपने भाटी जी अभी कहा कि हिंदू होने पर गर्व है, लेकिन रहमानी जी, भाटी जी और तिवारी जी, सनातन पर जब कोई कीड़ा मकोड़ा बोलता है तो दर्द नहीं होता है, एच आई वी एड्स बोलता है तो दर्द नहीं होता है। तब हम देखते हैं कि विपक्षियों का मुंह जो है सिल जाता है। इसीलिए आपने कहा कि इंडिया को कोई क्यों नहीं सुनता है, इसीलिए नहीं सुनता है क्योंकि कीड़ा मकोड़ा बताने के बाद भी आप लोगों का मुंह सुई धागा से सिला रहता है।
Okay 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 okay. Rajkumar Bhati, Rajkumar Bhati जवाब।
आपके, आपके सवाल का एक सीधा जवाब तो ये है कि हम कभी नहीं बोलते। हम हर धर्म का सम्मान करते हैं, हर जाति का सम्मान करते हैं। जो बोलते हैं वो गलत बोलते हैं, हम उसका समर्थक नहीं है। किसी धर्म के खिलाफ, किसी जाति के खिलाफ टिप्पणी नहीं करनी चाहिए। दूसरे, इसका स, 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 जो सत्यता है वो ये है कि कुछ कट्टर हिंदू कट्टर मुसलमान हैं दोनों तरफ, वरना ज़्यादा तादाद में इंसान हैं दोनों तरफ।
जी।
दोनों तरफ कुछ खराब लोग हैं, उनका बहिष्कार होना चाहिए, उनकी निंदा होनी चाहिए।
जी जी जी
अच्छा, कट्टर हिंदू दोनों तरफ हैं। ये दागिस्तान में जाके जो चर्चों पे हमला हो गया वहां भी कट्टर हिंदू हैं,
जी
आप करो गुमराह, आप, आपका काम घुमाने का, आप घुमाओ।
हैं? वहां भी अरे गुमराह क्या है भैया?
मैंने जो बात कहनी थी मैंने कह दी।
श्रीलंका में चर्च पे हमला हो रहा है वहां भी हिंदू है, हमास में जाके हमला हो रहा है वहां भी हिंदुओं की वजह से हो रहा है, बर्मा में रोहिंग्या वाले में हिंदुओं की वजह से हो रहा है, सुनिए बोस्निया हर्जेगोविना में हिंदुओं की वजह से हो रहा है, बेल्जियम में हिंदुओं की वजह से हो रहा है, सुनिए लंदन, मैड्रिड, न्यूयॉर्क में हिंदुओं की वजह से हो रहा है, सिडनी में हो रहा है।
आप अपने यहाँ की बात कर ले। आ एक सौ एक सौ बाईस लोग, एक सौ बाईस लोग मारे
जी जी जी।
ऐसा मत कहिए, कहिए
गए, एक सौ बाईस लोग ए, एक बाबा के चक्कर में
एक रहमानी, रहमानी साहब, रहमानी साहब 30 सेकंड रहमानी साहब बोल रहे।
कट्टरपंथी
एक सौ बाईस लोगों का आ, की शहादत हो गई, जो भारत के लोग नहीं थे। आप उनकी बात नहीं करेंगे।
हापुड़, हापुड़ में, हाँ माफ
हाथरस
हाथरस में,
करिए,
में, हाथरस में
हाथरस में आप मुझे बताइए कि उस बाबा को पॉलिटिकल संरक्षण कौन दे रहा है और क्यों दे रहा है?
हाथरस में, हाथरस में, हाथरस में,
ये जवाब देना चाहिए।
ये आप चेक करेंगे तो बहुत सारी बातें सामने आ जाएंगी।
नहीं नहीं, आप सामने लाइए, क्यों छुपाना चाहते आप?
पॉलिटिकल संरक्षण की बात जो इन्होंने गंभीर बात कही है, बात जांच में भी
क्योंकि
आप
आएगी।
रामगोपाल यादव ने बोला कि ऐसे हादसे होते रहते हैं। रामगोपाल यादव ने बोला सपा के, हाँ
नहीं नहीं, जिसने भी बोला, मैं तो
नहीं, ये
ठीक है,
122 लोगों की बात कर रहा
नहीं बोला कि ऐसे
हाँ बोला, बोला क्या
हूं, भारत के लोगों
हादसे होते हैं।
ऐसे ऐसे हो जाते हैं
की बात कर रहा हूं।
उन्होंने कहा ये षड्यंत्र नहीं है, हादसा है।
हादसे। हाँ उन्होंने बोला हादसे हो जाते हैं, ऐसे हादसे हो जाते हैं,
यूपी के मुख्यमंत्री, यूपी के मुख्यमंत्री इसे षड्यंत्र बता के अपनी जिम्मेदारी से बचना चाह रहे हैं।
ठीक है। नहीं नहीं, वो बच सकते हैं ना, आप बच सकते हैं।
हादसा रोकने की जिम्मेदारी यूपी सरकार की थी।
नहीं, लेकिन लेकिन मुझे बताइए कि ये जो बाबागिरी इस मुल्क में शुरू हुई है, इसका सनातन धर्म से क्या ताल्लुक है?
जी जी जी,
सीधी सी बात, मैं जो उन मोहतरमा ने कहा, हम कहते हैं कि हम, बिल्कुल मौलाना गिरी भी ऐसी
नहीं वो अलग डिबेट है। अब अब आप कोई कहेगा मौलाना गिरी क्यों शुरू हुई है, वो अलग टॉपिक है, वो टॉपिक अलग है, वो टॉपिक,
वो, वो विषय अलग है।
कोई मौलाना
वो विषय, वो
आपकी
गिरी को
विषय
बात से मैं सहमत हूं,
या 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 बाबा बाबागिरी को
आपकी, आपका विषय अलग है,
आपकी
सपोर्ट नहीं
आपका
बात से मैं
किया जा सकता।
विषय,
सहमत हूं कि इसका
मैं ये कहना चाहता हूं कि अगर अगर इस किस्म की आस्थाओं का फरोग होगा, अभी जी अभी जी एक बात सुन लीजिए, यही
आपका विषय अलग है। ये जो फर्जी बाबा है इनसे बच के रहना चाहिए। I agree with you, आपने एक, एक लेजिटिमेट पॉइंट उठाया है, लेकिन फर्जी बाबा है, लेकिन ऐसे कई फर्जी मौलाना भी हैं, ऐसे कई फर्जी उलेमा भी घूम रहे हैं। तो मेरा निवेदन है कि हर फर्जी से बचना चाहिए।
सभी की बात कर रहा हूं, आस्थाओं का अगर ऐसी ही ऐसे ही आस्थाएं बढ़ेगी तो।
ओके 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 ओके, अरे पहले देवानंद साहब,
एक विपक्ष का जो नेता था rahul gandhi जी, वो विपक्ष दल, सर मैं तो इसलिए कह रहा हूं कि आने वाले टाइम में पता नहीं ना कि पहले ही बार पहले ही दिन सदन में भ्रमित कर दिया उन्होंने लोगों को।
नेता है, नेता था नहीं, नेता है। जी जी संजय तिवारी बताइए, भ्रमित है ये? अब इन्होंने वैसे चश्मा भी डाला हुआ है काला, हो सकता है इन्हें सब धुंधला धुंधला दिखाई दे रहा हो।
उनके नहीं, उनके उन, उनके बातों पर क्या जवाब दिया जाए कि rahul gandhi जी ने देश के नौजवानों, किसानों, माताओं, बहनों के सवाल उठाए, छात्रों, नौजवानों के सवाल, इसका जवाब आदरणीय प्रधानमंत्री जी ढाई घंटे के अपने भाषणों में नहीं दे पाए, संतुष्ट नहीं कर पाए सदन को।
सुना था। अच्छा ठीक है, ओके सुधांशु, सुधांशु जी,
यह सवाल उठा, अहम सवाल है।
मैं बता रहा हूं ईमानदारी में तो बात बताऊं, भ्रम में देश की जनता नहीं, भ्रम में ये दोनों हैं।
प्रधानमंत्री संतुष्ट नहीं कर पाए।
देखिए, congress का जो राइज हुआ है वो उन्हीं राज्यों में उन्होंने शानदार सफलता हासिल की जहां सहयोगियों के कंधे के ऊपर चढ़े हैं। प्रधानमंत्री जी ने कहा परजीवी है। उत्तर प्रदेश में 9.3% वोट पाके 6 सीटें पाई हैं उन्होंने।
आपका राजस्थान में आप कैसे गिर गए फिर?
अब सर आप अपने टर्न पे बोले, आप अपने टर्न पे बोले, मैं बता रहा हूं सर,
पर
राजस्थान में आप कैसे गिर गए?
मैं आपसे जिम्मेदारी कह रहा हूं,
राजस्थान राजस्थान में आपका नंबर कम आया है,
वहां तो congress और bjp आमने सामने थी,
जिन राज्यों में भाजपा और congress का सीधा मुकाबला था, एक में भी congress भाजपा से ज्यादा सीटें नहीं जीत पाई है। मगर जहां सबसे ज्यादा सीटें जीती हैं, केरल में मुस्लिम लीग के दम पे, महाराष्ट्र में महाविकास आघाड़ी के दम पे। और एक फैक्ट आपको बताऊं, आपको पता है कि इस चुनाव में सबसे बड़े अंतर से कौन जीता है, कौन सी लोकसभा जीती गई है, किसी को पता है?
पता है।
बताइए कौन सी?
धुबरी, धुबरी
हाँ, धुबरी। कितने से? दस लाख पच्चीस हजार से congress के रकीबुल हसन जीते हैं।
दस लाख ग्यारह।
और असम में यह वो इलाका जिसके लिए मिनी बांग्लादेश कहा जाता है, जिसमें सबसे ज्यादा डेमोग्राफिक चेंज आया है, और बदरुद्दीन अजमल चुनाव हार गए। एआईयूडीएफ की कीमत पे आगे बढ़े, तेलंगाना राष्ट्र समिति की कीमत पे तेलंगाना में आगे बढ़े, जेडीएस की कीमत पर ये आगे बढ़े कर्नाटक में। अब सोच लीजिए आरजेडी और सपा का क्या होने वाला है।
कितना डराएंगे भाई, कितना डराएंगे, कितना डराएंगे,
ये सपा और ये एक साथ जो आए थे, सुनिए
लेकिन इसी डेमोग्राफिक चेंज की बात झारखंड हाईकोर्ट ने करी, इसी इसी
आप खुद डरे हुए।
बिल्कुल, इसीलिए आप समझिए साढ़े दस लाख से जीते हैं।
की तरफ इशारा, इसी पर स्टेटमेंट इलाहाबाद हाई कोर्ट का आया।
दस साल से सत्ता में कर क्या रहे?
क्या करें ये?
अरे भाई हम तो सीए ला रहे हैं, तो सीए लाने के बाद आप
नहीं नहीं, अगर अगर कहते हैं कि घुसपैठिए है, आप
एक सेकेंड,
प्रॉब्लम कर रहे हैं, एनआरसी के लिए आप हल्ला मचाते चले जा रहे हैं।
आइडेंटिफाई, सीए का घुसपैठियों से क्या ताल्लुक है? सीए का घुसपैठियों से क्या ताल्लुक है? आप आइडेंटिफाई कीजिए घुसपैठियों को, निकालिए बाहर।
लेकिन लेकिन ये डेमोग्राफिक चेंज की बात तो करी ना, ये डेमोग्राफिक चेंज की बात तो करी हाईकोर्ट ने।
नहीं, अगर ऐसा हो रहा है, मुझे नहीं मालूम हाई कोर्ट के पास क्या इंफॉर्मेशन है, हाई कोर्ट बताएंगे।
आपको नहीं लग रहा ऐसा हो रहा है?
नहीं, बिल्कुल मुझे नहीं लग रहा। और अगर ऐसा हो रहा है तो दस
चलिए तो मैं एक और इनको बता देता हूं,
वैसे सुधांशु जी को
साल में ये क्या कर रहे हैं? दस साल में सिर्फ टेलीविजन पे डिबेट करते रहेंगे या दफ्तर में काम भी करेंगे?
वो कह रहे दस साल से आपके करे सरकार आपकी है, वो कह रहे हम क्या करेंगे इसके अंदर?
हमारी सरकार आने के बाद घुसपैठ रुक गई है। उस जमाने में, अब एक मिनट सर पूरा सुनिए सर,
तो फिर क्यों झारखंड हाई कोर्ट कह रहे हैं?
आपने पूछा, जवाब सुनना पड़ा।
आईएमडीटी एक्ट को क्वैश करते समय 2006 में सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने जो कहा था उसकी प्रोसीडिंग कोई जाके पढ़ ले। उस समय असम के गवर्नर की रिपोर्ट थी कि पर डे 5000 लोग एंट्री कर रहे हैं, और सुप्रीम कोर्ट ने कहा this Bangladeshi infiltration is about to external aggression over India.
okay okay okay, क्या ये जो इलाहाबाद
यह भारत में विदेशी आक्रमण के
फिर
इलाहाबाद हाई कोर्ट की
समकक्ष है।
आसाम के एनआरसी
हमारी
टिप्पणी और झारखंड
ने उसे एंडोर्स
सरकार आने के बाद वो रुक
झारखंड
क्यों नहीं किया?
गई है।
हाई कोर्ट ने जो बोला, क्या ये वाकई ये विचारणीय विषय है कि अगर डेमोग्राफिक चेंज हिंदुस्तान में हो रहा है, और इलाहाबाद हाई कोर्ट ने तो बहुत आगे निकल गया, उन्होंने तो बोला कि अगर इसी तरह का बदलाव चलता रहा तो बहुसंख्यक अल्पसंख्यक हो जाएगा और अल्पसंख्यक बहुसंख्यक हो जाएगा।
उसी आसाम में एनआरसी भी हुआ जिसे आपने एक्सेप्ट नहीं किया।
देखिए, उच्चतम उच्च न्यायालय की ऐसी टिप्पणी पर थोड़ा गौर करने की बात इसलिए है कि उसके सामने कुछ साक्ष्य होंगे, लेकिन चिंता विशेष करने की जरूरत नहीं है क्योंकि सरकार इस बात को समझती है और डेमोग्राफी के बदलने का जो पैमाना है इस देश का, उसको सरकार हमेशा सर, अगर घुसपैठ है तो उसको रोकना है।
वो घुसपैठ है,
अब घुसपैठ को जो हो चुका है उसको आप वापस भेज सकते हैं, ऐसा नहीं कि उसको वापस भेज नहीं सकते।
पर जो हो चुकी है,
आप उसको आइडेंटिफाई कर, नहीं विरोध है, लेकिन अगर सरकार मुस्तैदी से काम करे तो उसको वापस भेजा जा
पर उसमें तो बहुत बड़ा विरोध है।
ममता बनर्जी
जी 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 जी।
सकता है।
कह चुकी है, मैं देखती हूँ कौन वापस भेजता है।
ओके ओके ओके, मैं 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 जब मैं राय लेता हूं
तो rahul gandhi जी सदन में आकर के उन्होंने जीसस की फोटो दिखाते हुए कहा कि जीसस ने एक बात कही थी, अगर कोई एक गाल पे चाटा मारे तो दूसरा गाल आगे कर दो। लेकिन हमें किताबों में पढ़ाया गया और ये कहा जाता है कि महात्मा गांधी जी ने अहिंसा परमो धर्म का कहते हुए ये कहा था कि कोई एक गाल आगे पे चाटा मारे तो दूसरा गाल आगे कर दो। तो rahul gandhi जी सदन के अंदर झूठ बोल रहे थे या महात्मा गांधी जी झूठे थे?
जो भी धर्म है, धर्म हमेशा जो है वो एक सम्मानित चीज होती है, उसका सम्मान हर एक को बिल्कुल बराबर से करना चाहिए। दूसरी बात, अभी सुधांशु जी ने जो बातें की, जो, अ, प्रोग्रेस के बारे में मोदी जी की इतनी लंबी चौड़ी प्रोग्रेस बता रहे थे, इन्होंने खुद हिंदू और हिंदुत्व को अलग कर दिया। इन्होंने कहा वो हिंदुओं की सरकार थी, जो देश में जो खराब चीजें सब कर रही थी वो हिंदुओं की है, अब हिंदुत्व
आपके अनुसार उन्होंने बोला।
आपके अनुसार बोला, आपके अनुसार।
की है।
जो लोग कहते थे हिंदू की सरकार, उन्हें हिंदू तो नहीं समझ में आता।
ये आपने अभी आपने खुद ही कहा। दूसरे, हिंदुत्व के तक का इतिहास इस देश में डेढ़ सौ साल से पुराना नहीं है। च-, चंदननाथ बासु ने सबसे पहले हिंदुत्व और प्राकृतिक इतिहास के नाम से बंगाली में किताब लिखी थी, उससे पहले हिंदुत्व का शब्द नहीं था। और उसके बाद फौरन बाद बंकिम चंद्र चटर्जी ने, बीसी चटर्जी ने जो कुछ लिखा आनंद मठ में, उसको अगर ये बच्चे पढ़ लेंगे तो खुद शर्मिंदा हो जाएंगे कि क्या लिखा गया है उस नॉवेल में।
जी जी
कोर्ट में ये डिस्कस होना
मैं पॉलिटिक्स से
जी बी
चाहिए।
हटकर एक बात कहता हूं, देखिए सनातन यानी हिंदू कॉन्सेप्ट और बाकी में अंतर क्या है।
जी
बाकी सब में मानते हैं एक पॉइंट से शुरू हुआ और एक पॉइंट पर रुक गया। सनातन इसलिए कि वो परपीचुइटी में मानता है, चूंकि हम साइक्लिक प्रोसेस मानते हैं, हम कंटिन्यूटी में मानते हैं, इसलिए सनातन है। इसीलिए हमारे यहां काल चक्र बोला गया है। इसीलिए अब आइंस्टीन की थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी में भी time is a cycle, it is not वो। इसीलिए आप देखिए perpetual creation of destruction of universe की थ्योरी आ गई है, अब पैरेलल यूनिवर्स की थ्योरी आ गई है, यानी अनेकानेक ब्रह्मांड अनादिकाल से बनते रहते, बिगड़ते रहते, ये सनातन है। और ये हमारे यहां छोटे छोटे इस रूप में आया। भजन में बताइए आपने भय प्रकट कृपाला दीन दयाला सुना होगा, उसमें लाइन क्या है? ब्रह्मांड निकाया निर्मित माया रोम रोम प्रतिवेद कहें, यानी इनके रोम रोम से अगणित ब्रह्मांड बनते हैं। सो मम उर्वासी जग उपहासी सुनत धीर मत थुर न रहे, तो वो मेरे गर्भ में आकर प्रवेश कर गए। कौशल्या जी कह रही किसको समझ में आ रही, इसीलिए हमारे कहा गया जासु अंश उपजय गुण खानी अगणित उमा रमा ब्रह्माणी अगणित ब्रह्मा विष्णु महेश। तो Sanatan is a very wide concept and it is in perpetuity, it is in continuity.
ठीक है। Rajkumar Bhati, संसद का जो पहला सत्र था वो पांच साल की पिक्चर का ट्रेलर भी है एक तरह से।
हाँ, कह सकते हैं, क्योंकि 10 साल मोदी जी बिना विपक्ष के नेता के प्रधानमंत्री रहे, सामने कोई नहीं था। 10 साल बाद अब जब चुनाव हुए, भारतीय जनता पार्टी की तिरसठ सीटें कम हो गई, 303 से 240 पे आ गए, उन्हें दो बैसाखियों पे सरकार चलानी पड़ रही है और उनके सामने एक सशक्त विपक्ष खड़ा है।
पहले क्या था, कोई नेता विपक्ष नहीं था, अब सब बराबर थे विपक्ष के नेता, अब तो दोनों में से एक नेता विपक्ष हो गया। अब दो लड़कों में से एक लड़का तो बड़का हो गया है और अब एक लड़का छुटका हो गया है। अब बड़का लड़का इतना फड़क फड़क के बोल रहा है कि सोचना पड़ेगा इनके लिए।
और तीसरे लड़के की आप बात ही नहीं करे तेजस्वी यादव,
अरे अरे वो तो बेचारे हैं ही नहीं ना यहां पे संसद में। पर सुनिए, अपने अखिलेश जी तो वहां से विधानसभा में रहते तो कम से कम नेता प्रतिपक्ष रहते, तो वहां वो बड़का रहते। पर ये जो यहां पे आ गए, यहां तो rahul gandhi निर्विवाद रूप से इनसे बड़े नेता हो गए, तो अब तो इनको rahul gandhi के प्रशस्ति गान के अलावा और कुछ करना नहीं है। तो मैं तो कह रहा हूं विपक्ष का जो समीकरण देखिए। और एक और आपको बात बता दूं, ये 232 में 60 सीटें तो एक दूसरे के खिलाफ लड़के जीते हैं, जिसमें 13 पंजाब की, 20 वहां के।
पर जीते तो bjp के खिलाफ है।
नहीं नहीं, bjp के खिलाफ कहां, कम्युनिस्ट पार्टी और congress एक दूसरे के खिलाफ लड़के 19 सीटें केरल में जीती, वहां bjp कहां थी?
ठीक है ठीक है राजकुमार भाटी, जवाब जवाब जवाब। और फिर
देखिए,
आप तिरसठ सीटें कैसे
जी,
अंग्रेजों से
और सुनिए,
हार गए ये भी बताइए।
और फिर बैसाखी के ऊपर
पंजाब में 13 सीटें आम आदमी पार्टी congress एक दूसरे के खिलाफ लड़के जीती, उसमें bjp कहां थी?
अंग्रेज भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस के लोगों ने अंग्रेजों से ट्यूशन लेके एक बात बहुत अच्छी तरह सीखी कि डिवाइड एंड रूल। भाई उसी वो इनका रहता है।
आ,
अब ये अखिलेश यादव rahul gandhi के बीच में भी दो फाड़ कर रहे हैं। ये जातियों के नाम पे, पार्टियों के नाम पे, धर्म के नाम पे, भाषा के नाम पे, क्षेत्रवाद के नाम पे डिवाइड करते रहते हैं लोगों को।
तो ममता ममता बनर्जी ने क्यों बोला कि नेता प्रतिपक्ष जब ये जब पूरा जब स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का मामला है, उन्होंने बोला हमसे तो पूछा ही नहीं गया किसी से।
नहीं,
ममता बनर्जी की पार्टी की ऑफिशियल लाइन थी सर, ये bjp ने तो नहीं बोला होगा उनको बोलने के लिए।
देखिए, मैं ऐसे हवा में नहीं बोल रहा, सुनिए एक लाइन बोल दूं, राजीव गांधी जी, अच्छा
और बार बार और बार बार एक प्रश्न आता है कि बैसाखी की सरकार है, एक सेकंड एक सेकंड, बैसाखी की सरकार है, बैसाखी की सरकार है, नजर आप पे चली जाती है, आप पर और टीडीपी पर।
हम चुनाव पूर्व के गठबंधन है तो फिर वैसाखी की सरकार कैसे हुई? दो सौ बिरानवे सीट जनता ने जनादेश दिया उस गठबंधन को, संविधान सम्मत उस गठबंधन के पास जनादेश है, उसने सरकार बनाया। राष्ट्रीय कार्यकारिणी जदयू ने पारित कर दिया प्रस्ताव कि अब अब जीवन भर एनडीए में ही बने रहेंगे जब तक ये पार्टी है। दूसरा एक सवाल है कि ये भाटी जी कह रहे थे कि पांच साल ऐसा चलेगा कि जो rahul gandhi हरकत कर रहे हैं संसद में, तो चुनाव में झूठ बोल करके तो आप निकल सकते हैं, निन्यानवे पे निपट, निपटा देगी जनता। संसद में झूठ बोलकर नहीं निकलेंगे। पांच छह झूठ बोला है और सारे झूठ को मीडिया ने भी बेनकाब किया और देश की जनता भी समझती है।
जी जी जी, ओके ओके ओके, रहमानी साहब, रहमानी साहब, आप क्यों उम्मीद भरी नजरों से देख रहे हैं उनको?
देखिए, मैं, मैं इनको उम्मीद भरी नजरों से इसलिए देख रहा हूं कि 2025 के बाद ये जीवन भर की बात जीवन भर रहेगी या नहीं रहेगी, अभी ये भी नहीं कह पाएंगे, मैं भी नहीं कह पाऊंगा, सुधांशु जी भी नहीं कह पाएंगे।
वो तो कह रहे हैं वैसे।
लेकिन देश हित में एनडीए बना है। अच्छी बात यह है, मजबूत और अहंकारी सरकार नहीं बनी, कमजोर और मजबूर सरकार बनी है। जनता के बारे में सोचना पड़ेगा, अपोजिशन के लीडर को सुनना पड़ेगा।
ठीक है, ये आपने बोला। चलिए, ये पहला नतीजा है जिसमें जनता भी खुश है, विपक्ष भी खुश है और पक्ष भी खुश है। ऐसी खुशी कम देखने को मिलती है। लेकिन प्रधानमंत्री ने एक इंटरेस्टिंग बात बोली राजकुमार भाटी कि नंबर 543 में से 99 आए हैं, 100 में से 99 नहीं आए हैं। तो मैं लेकिन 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 खुशी ऐसी चल रही है कि 100 में से 99 नंबर आ गए हैं।
नहीं, लेकिन लेकिन आप एक बात तो देखो कि दो आदमी लगातार प्रयास कर रहे हैं। एक आदमी करोड़पति था, वो पचास लाख पे आ गया।
एक आदमी एक लाख का आदमी था, वो पच्चीस लाख पे आ गया, तो एक की तरक्की हुई है, एक नीचे आया है,
ना करोड़ वाला पचास लाख पर आया है, ना ना एक लाख वाला पच्चीस लाख पे आया है।
एक एक आगे बढ़ा है, एक नीचे
कमा मतलब
सुनिए,
आया है, ये तो आप देखेंगे।
चलिए चलिए ठीक है,
जो सात पचास साल तक लगातार स्पष्ट बहुमत पाते रहे, पिताजी के जमाने में 404 सीटें थी, 44 पे आ गए, तो कौन करोड़पति उस पे आया?
वैसे अमीश
ये सब एक लाइन, मुझे विश्वास है rahul gandhi जी अपने कुल की परंपरा निभाएंगे।
कमाल जी, फिर का क्लोजिंग करेंगे।
मुलायम सिंह जी ने congress का वोट बैंक उन्नीस सौ नवासी नब्बे में यूपी में छीन लिया था congress से, अब मुलायम सिंह जी के बेटे से, राजीव गांधी जी के बेटे वो वोट बैंक छीन के दिखाएंगे।
ठीक है ठीक है, ओके ओके, आप आखिरी लाइन कुछ मधुर सा बोलिएगा जी
मैं, मैं तो ये मधुर सा ये बोल रहा हूँ और सुधांशु जी को सुना रहा हूँ, ये बड़े अच्छे कवि हैं वो, कि उनका बांग्लादेश वहाँ है, उनका पाकिस्तान वहाँ है, कोई मुझे ये बता दे मेरा हिंदुस्तान कहाँ है।
जी जी। चलिए, ये आपने अपनी बात को बोली, आपका हिंदुस्तान यही है जहां जहां था और वहीं रहेगा।
bjp अमीश अमीश बीजे
ओके ओके सुधांशु भाई, आखिरी आखिरी दस सेकंड, आखिरी दस सेकंड, समय मेरा इजाजत नहीं दे रहा जी।
मैं bjp की नजर शेयर करना चाहता हूं गालिब का कि कितने शीरी हैं तेरे लब के रकीब, गालियां खा के बेमजा ना हुआ।
बोलिए। अच्छा,
यानी 240 की शिकस्त को भी फतह के जश्न के तौर पे बना रहे हैं।
ओके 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 ओके
अरे भाई वाह, शिकस्त किसकी थी?
ठीक है ठीक है ठीक है, आखिरी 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 शब्द, आखिरी शब्द।
शिकस्त किसकी थी? ये बहुत अच्छी तरीके से मैं एक गंभीर बात कहना चाहता हूं। इस चुनाव में एक बात कही गई थी ना कि वो पश्चिम वाले अरब से आए, उनसे वहां से आए, चीन वाले वहां से आए, तो मैं एक लाइन कहना चाहता हूं हमारे देश के लिए कि यवन को दिया दया का दान, यानी वेस्ट को, चीन को मिली धर्म की दृष्टि, मिला था स्वर्ण भूमि को रत्नशील की सिंघल को भी सृष्टि, किसी का हमने छीना नहीं, प्रकृति का रहा पालना यही, हमारी जन्मभूमि थी यहीं, कहीं से हम आए थे नहीं।
ओके, बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस मंच पे आने के लिए, अपनी बातों को रखने के लिए। तो ये थी आज की चर्चा। फिलहाल आज के एडिशन में इतना ही। आप सबको मेरा नमस्कार, गुड नाइट, वंदे मातरम।